शुक्लाम्बरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ध्यानश्लोकाः। पार्थाय प्रतिबोधितां भगवता नारायणेन स्वयं। व्यासेन ग्रथितां पुराणमुनिना मध्ये महाभारतम्। अद्वैतामृतवर्षिणीं भगवतीम् अष्टादशाध्यायिनीम्। अम्ब त्वामनुसन्दधामि भगवद्गीते भवद्वेषिणीम्। ॐ श्रीकृष्णपरब्रह्मणे नमः। ॐ कृष्णाय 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 नमः।
सभी को जय श्री कृष्ण। आज हम काफ़ी दिन बाद जो है वो गीता दर्पण कर रहे कर रहे हैं। बीच में कुछ दिनों तक मेरे को काफ़ी काम था तो मैं नहीं आ, करा। तो आ, आज हम गीता में प्रवृत्ति और निवृत्ति परक साधन देखेंगे। गी, आ, गीता दर्पण जो है वो स्वामी राम सुख दास जी द्वारा रचित है और इसमें जो है वो इसका चौहत्तरवां टॉपिक है गीता में प्रवृत्ति और निवृत्ति परक साधन। न प्रवृत्तिर निवृत्तिश्च बाधिका साधिका मता द्योर्मध्ये तु जीवानाम रागो वै बाधको मतः। तो अगर आप इस मतलब इस संसार में लौकिक दृष्टि से देखें तो किसी भी क्रिया में अगर आप लगते हैं, किसी भी कर्म में, किसी भी क्रिया में, तो उसको प्रवृत्ति कहते हैं। और जब आप उस क्रिया से निवृत्त हो जाते हैं तो उसको निवृत्ति कहते हैं।
तो ऐसे ही एग्जाम्पल है कि लौकिक दृष्टि से गृहस्थ आश्रम क्या है, वो प्रवृत्ति परक है, क्योंकि उसमें हम क्रिया में लग रहे हैं। और जो संन्यास आश्रम है वो निवृत्ति परक है, क्योंकि उसमें हम क्रिया से हट रहे हैं। तो गीता की दृष्टि से अगर भीतर में विषयों का राग रहेगा, मतलब राग का मतलब होता है लगाव, कामना या आसक्ति है, तो बाहर की निवृत्ति भी प्रवृत्ति है। ठीक है, अगर आप अगर आप किसी क्रिया से अलग हो रहे हैं, जैसे आप अगर संन्यास आश्रम में जा रहे हैं, पर वहां पर बैठे भी सोच रहे हैं कि हाय मेरे घर में अब ये हो रहा होगा, या फिर आपका सारा ध्यान जो है वो लगाव में है या किसी से द्वेष करने में है या कोई कामना रह गई है, हाय काश ये होता, तो फिर फिर तो आपकी बाहर की निवृत्ति भी प्रवृत्ति ही है। और भीतर में अगर राग कामना आसक्ति नहीं है तो बाहर की प्रवृत्ति भी निवृत्ति है। जो बाहर की क्रियाओं से तो निवृत्त हो गया है पर मन से राग पूर्वक विषयों का चिंतन करता है, उसकी इस निवृत्ति को गीता ने मिथ्याचार या पाखंड बताया है। ऐसा दिया है गीता के 3.6 में। अब गीता में ये तीन योग सबसे ज्यादा दिए हुए हैं, एक तो कर्म योग और एक ज्ञान योग और एक भक्ति योग। तो इन तीनों योगों में हम देखेंगे कि प्रवृत्तियां क्या हैं और निवृत्तियां क्या हैं। तो ये तीनों ही साधन जो है वो प्रवृत्ति में रहते हुए, गृहस्थ में रहते हुए, सब काम करते हुए भी करे जा सकते हैं। और ये नहीं है कि आपको कहीं संन्यास लेके कहीं हिमालय पर जाके ये करना है, और निवृत्ति में रहते हुए और सांसारिक कामों से निवृत्त होकर भी किए जा सकते हैं। अब आते हैं कर्म योग पे। सबसे पहले हम कर्म योग की बात करते हैं। तो कर्म योग में जो है वो प्रवृत्ति परक क्या क्या चीजें हैं, तो जिसमें कर्म फल की इच्छा, कामना, आसक्ति ना हो और जो अपने कर्तव्य का तत्परता से पालन किया जाए, तो वो प्रवृत्ति परक कर्म योग है। इसका मतलब ये है कि शास्त्र विहित कर्म करते हुए सांसारिक प्रवृत्ति में रहते हुए भी निर्लिप्त रहना, यानी उसमें हर वक्त उसमें लिपटे हुए नहीं रहना, वो प्रवृत्ति पर कर्म योग है। जैसे कर्म करने में तेरा अधिकार है, फल में नहीं, ये गीता 2.47 कहता है। योग में अर्थात समता में स्थित होकर तू कर्म कर, गीता 2.48। न तो कर्मों का आरंभ किए बिना निष्कर्मता की प्राप्ति होती है और न कर्मों के त्याग से, गीता 3.4। तुझे नियत कर्मों का त्याग नहीं करना चाहिए क्योंकि कर्म न करने की अपेक्षा कर्म करना श्रेष्ठ है, गीता 3.8। ब्रह्मा जी ने भी सृष्टि रचना के समय प्रजा से कर्तव्य पालन करने के लिए कहा।
गीता का 3.10, 11, 12। और भगवान भी लोक संग्रह के लिए कर्म करते हैं, गीता 3.24 और 22, 23, 24। तो ये सारे प्रवृत्ति परक कर्म हैं कर्म योग के। अब निवृत्ति परक कौन से कर्म हैं कर्म योग के? वो हैं जिसमें कर्मों में उपरति रहती है और पदार्थों का त्याग रहता है, वो निवृत्ति परक कर्म योग है। वो कर्मों से उपराम होना और पदार्थों का त्याग करना भी केवल लोगों के हित के लिए होता है, अर्थात निवृत्ति पूर्व रूप कर्म भी संसार के हित के लिए होता है, इसमें अपना कुछ मतलब नहीं होता। जैसे शरीर और अंतःकरण को वश में करने वाला, सब प्रकार के संग्रह का त्याग करने वाला और संसार की आशा से रहित कर्मयोगी केवल शरीर संबंधी कर्म करता हुआ भी बंधता नहीं है। हम उसमें कोई भी वो नहीं रखते अपनी आसक्ति, ऐसे कर्म करते हैं जैसे ये ईश्वर कर रहे हैं। तो ये दिया है गीता के 4.21 में। ठीक है, ये तो हो गई बात कर्म योग की। अब आते हैं ज्ञान योग पर। तो ज्ञान योग में प्रवृत्ति परक क्या कर है? तो गुण ही गुणों में बरत रहा है, गुणों के सिवाय अन्य कोई करता नहीं है, संपूर्ण क्रियाएं गुणों में इंद्रियों में हो रही हैं, ऐसा समझ के कृतत्वाभिमान से रहित होकर क्रियाएं करना जो है वो प्रवृत्ति परक ज्ञान योग है। जैसे गुण कर्म के विभाग को जानने वाला ज्ञान योगी संपूर्ण क्रियाएं गुणों में ही हो रही हैं ऐसा मानकर कर्म करते हुए उसमें आसक्त नहीं होता। ये दिया है गीता की 3.28 में। जो पुरुष को और गुणों के सहित प्रकृति को ठीक ठीक जानता है वो सब तरह का बर्ताव करता हुआ भी बंधन को प्राप्त नहीं होता, गीता 13.23। और जिसमें अहंकृत भाव और फलेच्छा नहीं है वो संपूर्ण प्राणियों को मारने पर भी अर्थात घोर से घोर कर्म करने पर भी उस कर्म से बंधता नहीं, गीता 18.17। तो ये तो प्रवृत्ति वाले हैं ज्ञान योग के। अब निवृत्ति परक ज्ञान योग के कौन से कर्म है कि सांसारिक प्रवृत्ति से कर्मों से निवृत्त होकर एकांत में केवल अपने स्वरूप का परमात्मा का ध्यान चिंतन करना निवृत्ति परक ज्ञान योग है। जैसे सात्विकी बुद्धि से युक्त वैराग्य के आश्रित एकांत में रहने के स्वभाव वाला और नियमित भोजन करने वाला ज्ञान योगी साधक धैर्यपूर्वक इंद्रियों का नियमन करके शरीर वाणी मन को वश में करके शब्द आदि विषयों का त्याग करके और राग द्वेष को छोड़कर निरंतर परमात्मा के ध्यान में लगा रहता है, वो अहंकार, हठ, घमंड, काम, क्रोध संग्रह का त्याग करके तथा ममता रहित और शांत होकर ब्रह्म प्राप्ति का पात्र हो जाता है। ऐसा दिया है गीता के 18.51, 52 और 53 में।
अब लास्ट वाला आते हैं भक्ति योग। भक्ति योग में कौन से प्रवृत्ति परक हैं कर्म? तो जिसमें कर्म तो संसारिक होते हैं पर वो भगवान की प्रसन्नता के लिए भगवान के आश्रित होकर भगवत पूजन की दृष्टि से किए जाते हैं, वो प्रवृत्ति परक भक्ति योग है। जैसे तू जो कुछ कर्म करता है वो सब कुछ मेरे अर्पण कर दे, दिया है गीता के 9.29 27 में। मेरे लिए कर्म करता हुआ तू सिद्धि को प्राप्त हो जाएगा, गीता 12.10। मनुष्य अपने अपने कर्मों के द्वारा उस परमात्मा का पूजन करके सिद्धों को प्राप्त हो जाता है, गीता 18.46। मेरा भक्त मेरे आश्रित होकर सब कर्म करता हुआ मेरी कृपा से अविनाशी पद को प्राप्त हो जाता है, गीता 18.56। तो ये हो गए प्रवृत्ति वाले। अब निवृत्ति वाले कौन से भक्ति योग के हैं, जिसमें सांसारिक कर्मों से उपराम होकर केवल भगवत संबंधी जप ध्यान, कथा कीर्तन आदि कर्म किए जाते हैं, वो निवृत्ति परक भक्ति योग है। जैसे निरंतर मेरे में लगे हुए वे दृढ़ व्रती भक्त भक्ति पूर्वक मेरे नाम का कीर्तन करते हैं, मेरी प्राप्ति के लिए उत्कंठा पूर्वक साधन करते हैं और मेरे को नमस्कार करते हुए मेरी उपासना करते हैं। गीता 9.14। तू मेरा भक्त हो जा, मेरे मेरे ही मन वाला हो जा, मेरा ही पूजन करने वाला हो जा और मेरे को ही नमस्कार कर। गीता 9.34। मेरे में मेरे में मन वाले, मेरे में ही प्राणों को अर्पण करने वाले भक्त आपस में मेरे गुण प्रभाव आदि को जानते हुए और उनका कथन करते हुए नित्य निरंतर संतुष्ट रहते हैं। गीता 10.9 एक्सेट्रा। तो तात्पर्य ये है कि साधन करने की शैली दो तरह की है। एक में तो व्यवहार को रखते हुए परमात्मा की तरफ चलते हैं और एक में व्यवहार का त्याग करके परमात्मा की तरफ चलते हैं। व्यवहार को रखते हुए साधन करना प्रवृत्ति परक है और व्यवहार को त्याग करके साधन करना निवृत्ति परक है। जैसे मनु है, जनक आदि जो राजा प्रवृत्ति परक हुए और सनक आदि शुकदेव जो हैं वो निवृत्ति परक हुए। वास्तव में देखा जाए तो कर्मयोग, ज्ञान योग और भक्ति योग इन तीनों ही साधनों में निवृत्ति है, अर्थात प्रवृत्ति में भी निवृत्ति है और निवृत्ति में भी निवृत्ति है। कारण कि इन तीनों ही साधनों में संसार के संबंध का यानी राग का त्याग है और परमात्मा से संबंध है। बस इतना ही था आज के लिए। अभी कोई देख लेती हूँ कोई क्वेश्चन है तो। आज जो चौदहवीं का चांद हम करेंगे वो वो आ, बहुत छोटा सा चैप्टर है।
हाँ, प्रवृत्ति में भी निवृत्ति है। मतलब जैसे हम कभी सोचते हैं ना कि हम संन्यास ले लें और कहीं हिमालय पे चले जाएँ, तो ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है। आप गृहस्थ आश्रम में रहते हुए भी निवृत्त हो सकते हैं। प्रवृत्ति में भी निवृत्ति हो सकती है अगर आप उसमें लिप्त ना हो। और अगर आप कहीं दूर बैठे तप कर रहे हो और वहाँ भी आपका ध्यान सारा घर में ही लगा है, तो फिर तो वो निवृत्ति में प्रवृत्ति हो गई, वो तो खराब है। निवृत्ति में भी निवृत्ति रखो और प्रवृत्ति में भी निवृत्ति रखो। अ, एक्स एल्मी जी लिख रहे हैं, अफ, अफ्तारी का वक्त हो गया है, हम वेज ब- बनाया है आज आपके लिए। एक्स आलमी जी देखिए, मेन बात वेज नॉन वेज की नहीं है, वो तो जानवर को तंग करके खाने की है, एक तो ये बात। मैं ये नहीं कह रही आप वेज खाइए, वेज खाना तो सबसे श्रेष्ठ है ही, पर मैं ये कह रही हूँ कि अगर आप Halal बिल्कुल ही छोड़ दें, अफ्तारी की बात नहीं है, प्रतिदिन, मतलब आप अगर मीट खाने की बहुत इच्छा होती है तो आप झटका वाला खाएँ। किसी को तंग करके धीरे-धीरे काट के उसको परेशान करके चीखें अ, जानवर चिल्लाए, इस तरह का मीट मत खाएँ बिल्कुल भी। अगर आपको मीट घटाना है तो एक मैं अगर आपको बोलूँ मीट छोड़ दे तो ये बड़ा मुश्किल है। मीट खाने वालों को ऐसा चस्का पड़ता है कि वो मीट छोड़ नहीं सकते। <clears throat> हाँ, उसकी फ्रीक्वेंसी कम कर दीजिए, धीरे-धीरे घटाइए। एक तो ह- झटका अ, Halal बिल्कुल बिल्कुल बंद कर दीजिए Halal खाना। झटका शुरू कर दीजिए और फ्रीक्वेंसी भी कम कर दीजिए। और सबसे बड़ी बात तो यह है कि आप ये अफ्तारी वफ्तारी कर रहे हैं तो इसका मतलब आपने रोज़ा रखा है। अभी मैं आपको एक बात बताऊँ कि बहुत दिन का उपवास रखना अच्छी बात नहीं है, क्योंकि हमारे बॉडी के जो हार्मोन्स हैं ना वो उसी समय सिक्रीट होते हैं। तो इसलिए बेटर ये है कि अ, पेट भर के भोजन कभी भी ना करें। हल्का सा, मेरे फादर कहते थे कि सब दिन बराबर होते हैं, बस आधी रोटी भूख से कम खानी चाहिए। यानी छक के मत खाओ। ये बात हर दिन के लिए ट्रू रखो कि छक के नहीं खाना। और दूसरे की अ, जिसको अगर आप Islam में हो तो आप एक पेडोफाइल को फॉलो कर रहे हो, एक क्रिमिनल को फॉलो कर रहे हो। उसके गु- अवगुण थे उसके अंदर, मुझे एक भी गुण उसमें से बता दो जो उसके अंदर गुण था जो कि आप फॉलो करने लायक था वो। तो इसलिए मेन बात मीट से भी ज़्यादा ये है कि आप किसको फॉलो कर रहे हो। अ, देखिए, योगी तो उनको कहते हैं शिव जी को, शिव शिव जी के समान कोई योगी नहीं है। और कृष्ण जो हैं वो तो अ, नारायण का अवतार, मैं मैं उनको मानती हूँ नारायण का अवतार। और ईश्वर जो है वो तो अब जैसे पानी है, अगर मैं आपको एक पानी दूँ जग में से और उसके आपके गिलास में डाल दूँ, किसी की कटोरी में डाल दूँ, किसी के अम, किसी की तश्तरी में डाल दूँ, किसी की सुराही में डाल दूँ, किसी के मटके में डाल दूँ, तो क्या मटका और प्लेट फ़र्क है? ये तो मटके और प्लेट का फ़र्क है ना। ईश्वर, अब आप उसको मटका बोल रहे हो, उसको प्लेट बोल रहे हो, उसको कटोरी बोल रहे हो, लेकिन है तो उसमें पानी ही ना। तो पानी की पानी जो है वो प्रभु है, जो परमात्मा है। अब आप उसको की उसके ही अंश को, परमात्मा को ही अलग-अलग तरह से रूपों में आप उसको डाल रहे हो। अब ये मैंने मटका, ये बड़ा ही क्रूड एग्जाम्पल दिया है। जब जब ईश्वर जो है वो कुछ ऐसा कार्य करते हैं, कोई ऐसी विभूति करते हैं, जैसे उन्होंने किसी चीज़ की रक्षा करी, तो हम उनको रक्षक के नाम से बुलाने लगते हैं। तो ऐसे हमने कृष्ण कहते हैं आकृष्ट करने वाले को, जो हमें आकृष्ट करता है वो कृष्ण है। तो इसलिए हमने उसको ये नाम दे दिया कृष्ण, पर वो वही पानी है, यानी कि वो वही ईश्वर है। वो तरह तरह के अपनी कार्य के नाम से अलग अलग नामों से जाना जाता है, पर है वो वही ईश्वर। तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता आप उसको किस नाम से पुकारना चाह पसंद करते हैं। Bhagavad Gita 7.24 The less intelligent think that I, Supreme Lord Shri Krishna, was formless earlier and have now assumed this personality. They do not understand the imperishable exalted nature. ठीक है। जितेंद्र जी कह रहे हैं ऑफिस के काम में कोई हम लगाव नहीं रखते, तो जहाँ लगाव नहीं है वहाँ फल मिलता है। तो ऑफिस में है, है एक मिनट <laughs> ऑफिस के किसी काम में हम कोई लगाव नहीं रखते। आ, मैं ये नहीं कह रही कि आप ऑफिसेज में ऐसे काम करें जो आपको पसंद ना हो। ऐसा काम करने से तो आपने अपने आप को दंडित कर लिया। जिस चीज़ में आप कुशल हैं, जिसमें आपका मन लगता है, जो एक आपकी हॉबी है, अगर आपकी हॉबी ही आपका करियर भी बन जाए तो आपका बहुत मन लगेगा। अब जैसे मैं अपना अ, मैं अपने ये वेद पढ़ती हूँ तो मुझे इतना अच्छा लगता है, मेरे को मेरे को लगता ही नहीं मैं कोई कार्य कर रही हूँ। मतलब मेरे को लगता है ये तो मैं अपनी हॉबी कर रही हूँ। तो इसी तरह कुछ लोग अपनी यहाँ पर विदेशों में तो स्पेशली ये नहीं देखते कि क्या चीज़ ऊँची है, नीची है, ये नहीं देखते। उनका जो मन करता है वहीं पर जॉब वैसी ही करते हैं। और फिर पैसा आना तो ईश्वर के ऊपर है, वो पैसा आने लगता है जितना आपके नसीब में है, जितना भाग्य में है। तो वो अपने जिस चीज़ में उनका मन लगता है वो कार्य करते हैं। मैं उस मन लगाने को नहीं कह रही, मन लगना चाहिए आपके ऑफ़िस के कार्य में। अगर नहीं लगता तो वो आप अपने आप को दंडित कर रहे हैं। मेरा मतलब लगाव से ये नहीं है, लगाव से ये है जब आप उसकी किसी चीज़ के प्रति हम अब ये बात आप कह सकते हो कि हल्का-सा लगाव हो गया है मुझे जैसे Vedas में अ, पर ये सात्विक लगाव है, सात्विक लगाव। तो हालाँकि बहुत अ, ऊँचे स्टेजेस पे जब आप जाते हैं योग की तो सात्विक लगाव को भी छोड़ना अ, छोड़ना पड़ जाता है, पर अभी इन शुरू की स्टेजेस में सात्विक लगाव होना कोई बात नहीं है। तो आप ऐसे स्टार्ट करिए कि सात्विक लगाव कोई बात नहीं है। तो ये कोई अ, वैसा लगाव नहीं है, बुरा लगाव नहीं है। और जहाँ लगाव नहीं है वहाँ फल मिलता है, तो लगाव नहीं होने से फल मिलता है, ये ये भी आपने गलत डिडक्शन रखा है। आप सोच रहे हो जहाँ-जहाँ लगाव नहीं है वहाँ-वहाँ फल मिलेगा, ऐसा नहीं है। जो आप जैसा कार्य करेंगे उस हिसाब से फल मिलेगा। अ, तो इस प्रमोशन जो है वो आजकल ऑफिसेज़ में बजट टाइट होता है। लोग क्या करते हैं, बड़ी-बड़ी उपाधियाँ दे देते हैं और या फिर दो जनों का कार्य एक बंदे से कराते हैं, तब जाके ज़्यादा पैसे मिलते हैं जब दो जनों का। अभी मेरे को <laughs> मेरी एक फ्रेंड थी, मतलब वो वो बोलती थी तनखा, तनखा मतलब तन को खा, तनखा। तो तनख्वाह कम होती है तो खप हमारा शरीर कम खपता है <laughs> ऐसा बोलती थी वो। एनीवेज़, जोक्स अपार्ट, मतलब मैं ये नहीं कह रही, आपने यहाँ पर दो बातें लिखी हैं, ऑफिस में हम लगाव नहीं रखें तो ये तो खल गलत बात है। ऑफिस में लगाव रखना चाहिए, अ, कार्य से आपको लगाव होना चाहिए, ऐसा कार्य नहीं करना चाहिए जिस जो आपको पसंद का ना हो। और दूसरी बात ये कि लगाव नहीं होना से फल मिलेगा, ये भी अ, डिडक्शन गलत है। कार्य की अ, आपने कैसा कार्य किया उस हिसाब से अ, मिलता है और प्रमोशन इतनी जल्दी नहीं मिलता है। प्रमोशन तभी मिलता है जब आप दो व्यक्तियों का कार्य कर रहे हो, तो फिर आप दूसरे की सैलरी छीन लेते हैं, वो एथिकली सही नहीं है। तो आप प्रमोशन के बारे में ज़्यादा मत सोचिए, जब होगा तब होगा। आप अपना कार्य करते रहिए और अपने माँ-बाप की जो है, जो वृद्ध माँ-बाप हैं, उनको प्रेम से घर में भोजन कराइए। जो मैंने Vedas में पढ़ा था, मेरे सेंटेंस छू गया मेरे दिल को।
जी, आप भगवत गीता कोट कर रहे हैं, मैंने तो मुझे ये याद नहीं है कि कौन सी वाले उसमें क्या लिखा था, तो 7.24 में मुझे लगता है ये मैंने पढ़ ही दिया है आपका, तो आपने ठीक ही लिखा होगा। अम, मैं पहले उल्टा भी बहुत करती थी जब मैं छोटी थी, जैसे लौकी मतलब कीलों की सब्जी, ऐसे ऐसे बोलती थी। सबाब का मतलब बहुत ही कचरा होता है हम काफिरों के लिए। हाँ, ये तो है, उन्हें सबाब तब मिलता है जब हमारा नुकसान हो। आ, जी सोखा बाबा जी, ये मेरे लिए बहुत सफलता की बात है अगर आपका मन लगता है इस चैनल में तो। मन लगा के निशा निष्ठा से जॉब पर काम करना चाहिए, पर उससे एक्सेसिव राग मोह नहीं होना चाहिए। हाँ, वो तो खैर अभी अभी इतना इतनी परेशानी मत कर रखिए, सात्विक लगाव है अभी तो रहने दीजिए। कुछ तो होना चाहिए ना जीवन में आकर्षण, तो इसी से स्टार्ट करिए और प्रभु को जरूर स्मरण करते रहिए। जब ये नर पिशाच पाँच बार अपने अपने शैतान को याद कर सकते हैं तो हम अपने ईश्वर को क्यों नहीं याद कर सकते? सुबह उठते ही और रात को सोते समय जरूर एक बार कर लीजिए याद। अम, जय हिंदू राष्ट्र। मिलते हैं आ, मिलते हैं आठ बजे। चौदहवीं के चाँद का एक छोटा सा चैप्टर आगे देखेंगे क्या होता है। और कल जितेंद्रानंद स्वामी जी आएँगे, उनसे मुलाकात होगी और परसों जो है एकम सनातन भारत उनसे होगी, अंकुर शर्मा जी से। जय हिंदू राष्ट्र।